हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स कैसे आप लग आई होप अच्छे से होंगे और कुसल मंडल से होंगे तो मैं भी ठीक हूँ लड़के वालो के आऊ से चढ़ाव चढ़ावाते हैं अश एविगे लगांनों से मुजाता हैं और में आज साड़ी में आती हैं में चढ़ाव लड़के वालों के याँ से चढ़ाव चढ़ाते हैं तो आज मैंने का हरी साडी पहनते हैं और गुडिया में नाग पंचमी के दिन भी बहुत मतलब महत होता है तो वह जो बहुत साथ सेर करूगी अभी सुबर सुबर इतनी बात करने का ठाइब नहीं है तो शुरू हो गई ह नमें में कड़ाई चावल निकलते हैं तो नाव दोट झाल ढाया है दोड़ बूज लिया है एक पर फोड़ा बहुत पड़ो पर निकल आया है तो बहुत सारे ब हुलाबब शीजवरी नाय…. आएगा और बड़ी मुस्किल से धान मिला है क्योंकि मिलता नहीं है यहां पर ढूंड़ते दिख्षा साम को मार्केट गई थी स्कूटी लेके डूंड ढूंड के लेके आई है और पूरी थाली मैंने जो भी मुझे चड़ाना करना था उपर मंदीर है तो उपर से लेके बस नीचे आ गई हूं नीचे में गेट पर यहां पर सबसे पहले पूजा करूंगी नाग पंचमी की और यहां पर यह नीचे हमारे किराये दारत वह पूछ रही थी कि क्या है आज उनको पता भी नहीं था मैंने का नाग पंचमी है बताया और बगल वाले पडोसी लोग भी य हल्दी ली है और हल्दी से ठोड़ा सा गेट के बाहर फोडा से कि लीपना पोतना हम लोग क्या बोलते हैं पर हलका असल पने वह लगा दिया है हल्दी से घोलके ऊसके बाद यहां पर दीपक जला लिया है और घी से इसमें नाग दिया जाता था दूध हो लावा कहते थे नाग देटा कहीं भी मतलब आएं और दूध पी यह होता था उसमें यहीं बोलते हैं तो वही रीतरिवाज थोड़े बहुत जो मेरे से हो सकता है मैं पूरी कोशिज करती हूँ अपने यहां का परमपरा अपनी रीतरिवाज नहीं छ करने चाहिए यहां पे दोनों तरफ ही मैंने ऐसी पूजा कर ली है और दूध यहां पे मैं नाली है तो नाली के पास भी मैंने दूध और लावा भरके रख दिया है दिवाली में और गेट पे भी कर लिया है और दोनों ही तरफ गेट के उसी तरह से मैंने पूजा करी है उ तो फूजा पाठ हो गई है और यह लोग भी सब नहाद होके बैट गए अभी अभी कुड़े की गाड़ी आई थी गाए को रोटी खिलानी थी सब दिख्छा करके आ रही है और बैटी है दीपु क्लास ले रही है और अब मेरी बारी है किचन में लगने की किचन में चलती हूँ बनाती हूँ इधर देव भी यह इनकी अभी बीक्लास खतम हुई है तो बस टीवी में लगे हुए हैं सब नहाद हो लिया भी कपड़े बल्टी में भर के रखे हुए है और यह तोब लोगा पड़ा है यह सब नहाते दोते जाते हैं टांगते जाते अब यह देर जो है मैंने चने बएल कर रखें नमक डाल के चने में थोड़ा सा मसाला ले रही हूं जिसमें मैंने धनिया पाउडर मिर्ज पाउडर हल्दी पाउडर गरम मसाला और यह भूने हुए जीरे को पानी में घोल दिया है और उसके बाद इसमें थोड़ी सी हींग और जीरा डाल दिया है और जीरे के बाद में यह जो पानी में घूला मसाला रह गुगरी बोलते हैं जो अधर की लोग होंगे उनको पता होगा और इसके बार इसमें मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दी है और यह टमाटार का पेश डाल दूगी और नमक डाल दूगी बस हो गया यह चने तयार है और मतलब सुबा के नास्ते में यही घुगरी धेर सार का döeg मकरी तो करना दूप को डूगी घुठी में खावल की खीर बना लूगी तो तवहर royal दिन हम लोग यहां जैसे घुठीया यह है तो यहां없이 हिशे बनतीं था चीज जो महुआ होता है महुआ का एक ठेकुआ बोलते हम लोग यहां वो भी बनता है आज के दिन अब लेकिन यहां महुआ वगेरा मिलेगा नहीं और यहां पर चना जब मेरा बन गया है तब मतलब अजवाइन और थोड़ा सा नमक और दो चमस तेल डाल दिया था बसाटा नार्मल गून देंगी कचोड़ी के लिए डिलाटर यह थोड़ा सा धनिया और सौप हलका सा बूजा है और थोड़ी सी मिर्ची कूट लोंगी तो आलू की कचोड़ी की तयारी हो रही है मिर्ची बूटा है सौफ और धनिया इसको डाल दूगी और गयस बंद कर दोग्या थोड़ा सा ब्राव्टर पाउडर थोड़ा सा गरम मसाला यह डालने के बाद बस नमक डाल के और इनको मिला दोगी तो मेरा कचवड़ी का मसाला भी तयार हो गया है तो आज यही बन रहा है मेरे खादे में तो खीर और चने एक आलू की सबजी बॉयल आलू की सबजी क्योंकि इनकी भीना सबजी के नहीं चलती है और सब लोग तो नहीं कचोड़ी के साथ जैसे खीर भरी कचोड़ी है चटनी सौस वगेरा से खा लेते हैं पर इनको सबजी चाहिए होती है तो बस यहां पे खीर भी मेरी पग गई है दूद में और चीनी डाली हूँ थ हमेशा मैं चीनी ड्राइफ रूट इलाइची है अब सब कुस्त त्यार हो गया लाश्ट में बनाने जा रही हूं मैं कचोड़ियां तो भर भर की कचोड़ी बनाना मतलब थोड़ा आसान होता अकेले भी बन जाते हैं पूरी कोशिस करती हूं कुछ हम लोग कहा होता है वो चीजें हम चाहें परदेश में रहें करें और एक्ष्ट्रा भी आपका मन है तो आप और भी करिए पर वो चीजें नहीं छोड़नी चाहिए बच्चे वहीं से सीखते हैं जो हम देखते हैं दीरे दीरे सारे परमपरा सब कुछ वैसे भी देख रहे होंगे आप कम होते जा रहे हैं और आगे की पीड़ी को तो पता ही नह होता है तो वह बता देती हैं तो मैं अक्सर वही और आज की दिन हम लोग के हम मेहंदी जरूर लगाते थे मैं अपने मम्मी से मेहंदी लगाया करती तो मैं मेरी जो सीख होती थी नीम की सीख उससे बहुत अच्छी मेहंदी लगाती थी तो खाना बन गया है आजाए आप ल शॉपिंग कर लो तो खुद से ही कुछ चीज़ें और कर रही है मैं बाद में आप लोग को दिखाऊंगी कि इतना सुहाना मौसम है अभी अभी बहुत बारिस होके निकली बहुत पूर पानी पानी भरा है नीचे देखें कितना पानी है यह देगी अच्छा लग रहा है ना पानी में चाप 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 बच्पर वाले दिन आदा जैसे हम लग बुडिया पे बारिस जरूर होती थी नाट पंचिमी पे जूला जूलते थे उस दिन जरूर बारिस होती थी साम को हम लग जब भूमने जाते थे नतीके किनारे आज व मार्केट जा रहे हैं और अभी बारिश बन नहीं हुई है हलकी हलकी हो रही है और आज जानते बहुत ज्यादा बारिश हुई है और दीख्षा के शॉपिंग तो धीरे-धीरे हो रही है कठा हो जाएगी मतलब पूरी हो जाएगी तो मैं आपको बाद में दिखा दूंगी जो रह जाएगा वो मार्केट से भी लियाओंगी तो अभी तो मार्केट में इसलिए जा रहे हैं कि हमारे यहां का रीत्रिवाद जो है हमारे ससुर जी हमेशा जो है जिस दिन गुडिया होती थी नाग पंचमी के दिन नए कपड़े मंगाते थे जैसे लड़कों के लिए पुगडिया पीटने के बाद नया कपड़ा पहनते थे तो हम भी बस इनके लिए और देव के लिए कुछ चीजें जो अंडर गार्मेंट्स वगेरा होती है कुछ चीजें कपड़े बस वही लेने गई हूं तो दोस्तों आ गई मार्केट से और शॉपिंग भी जो हो गई क अंबर की कर ली है बच्चों की इनकी करिये यह देखिए पहन के वी बैठे हैं हरा हरा सावन में है ना मैचिंग भी होगा है सावन खतम ओरत क्या हूगा है वाद सावन खतम ने अर्टोना पंची ब्रहता है यह दो अधिक्षा दिपु की रॉण लाइन सौपिंग चल रही है बड़े तक हो जाई तब ही मैं दिखा दूगी देव इधर आजो तुम भी थोड़ा सा तो इन लोगों ने मैंने का पहन अब लोगों ने को निचे का लोगों नई का लिया तो बस यही कुछ सॉपिंग अभी यहां पूदे पड़े हुए हैं जो हमारे आहां लेते हैं वही सारी सीजे हैं अब चलिए इस वीडियो को यहीं करते हैं मिलते हैं नेक्ष वीडियो ब्लाग में और आप लग को मेरे वीडियो ब्लाग पसंद आते हैं तो प्लीज लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और चलिये वीडिशी के साथ अपना ख्याल रखिए खुस रही ए पुस्ट्यूरी ए बाइबाइबाइबाइबबाइब को इस ने आप टुर्णी ओसलीक